हेलो दोस्तों, सो, आप लोगों का ना अक्सर एक सवाल आता रहता है कि ये एसएएस क्या है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि SAS exam एक्चुअली में है क्या, आपको कितने लेवल इसके होते हैं, कितने एग्जाम्स होते हैं, कितने अटेम्प्ट आपको मिलेंगे और अगर नहीं निकला तो क्या। तो मेनली मैंने इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया है। पहला कि क्या इसका इसका लेवल क्या रहता है और क्या है ये, कितने दिनों पे होता है। दूसरा ये है कि कितने अटेम्प्ट मिलेंगे और तीसरा जो क्वेश्चन है वो ये है कि एसएएस अगर नहीं निकला तो क्या। ये तीन लेवल में है। आपको आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं एसएस से रिलेटेड, इस वीडियो को देखने के बाद आप मान के चलो कि वो सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ SAS exam क्या है। बेसिकली ये हमारा एक डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन है जो असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के पोस्ट पे अगर आप डायरेक्ट आते हो तो आपको विद इन टू ईयर क्वालिफाई करना होता है। अगर क्वालिफाई नहीं करोगे तो क्या होगा, मैं आने वाले टाइम में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले देखो, ये ना साल में दो बार होता है, ये चीज ध्यान रखना, दो बार होता है। पहली बार होता है जून में और दूसरी बार नवंबर के अकॉर्डिंग, डेट आगे पीछे हो सकता है। और ये हर साल ही होता है और रेगुलर होता है, ऐसा नहीं है कि ये फ्रीक्वेंट ना हो, फ्रीक्वेंटली होता है। सीएजी में फ्रीक्वेंटली होता है, बाकी डिपार्टमेंट का उतना ज्यादा फ्रीक्वेंट नहीं होता, हमारे यहाँ फ्रीक्वेंट होता है। नौ पेपर्स होते हैं, वो आपको निकालना होता है। और अगर लेवल की बात करूं तो पेपर का जो लेवल होता है ना वो इजी टू मॉडरेट होता है। कुछ पेपर इजी है, out of nine six seven papers easy होते हैं, एक या दो मॉडरेट है और एक पेपर है जो आप कह सकते हो कि थोड़ा सा टफ है, लेकिन वो भी बहुत ज्यादा टफ नहीं है। मतलब इतना इजी है कि मैंने खुद नौ पेपर एक बार में निकाला है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि पेपर का क्या लेवल होगा। और मैं एक वीडियो अभी डालने वाला हूं, यहाँ पे अप्रोक्स सत्रह अठारह बच्चे हैं, वो आपको बताएंगे कि उन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट में कितने पेपर्स निकाले हैं। अदरवाइज लोगों को क्या लगता है ना कि हमसे एसएस निकलेगा ही नहीं, तो आप देखोगे कि मैक्सिमम जो होते हैं वो सात आठ पेपर निकाल देते हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में, तो बहुत ज्यादा लेवल तो नहीं होता है। दूसरा है कि अटेम्प्ट कितने मिलते हैं। देखो ऑन पेपर आपको बेसिकली जो प्रोबेशन का टाइम होता है ना उसमें आपको एसएएस का एग्जाम क्लियर करना होता है। तो देखो प्रोबेशन आपका दो साल का होता है, बट डीओपीटी के रूल्स के अकॉर्डिंग प्रोबेशन को दो साल और बढ़ाया जा सकता है। डीओपीटी के रूल के अकॉर्डिंग दो साल और प्रोबेशन को बढ़ाया जा सकता है। तो कुल मिला के जो आपका प्रोबेशन है वो चार साल का है, ठीक है। तो चार साल में अब एसएएस के अटेम्प्ट कितने मिलेंगे, तो आपको छह अटेम्प्ट मिलेंगे। ध्यान रखना मैक्सिमम अटेम्प्ट छह है या फिर चार साल, इन दो में जो भी पहले हो जाता है। तो छह अटेम्प्ट में आपको ये नौ पेपर निकालना होगा। और पेपर का लेवल जैसे मैंने बताया कि काफी इजी होता है। फिर क्वेश्चन आता है कि अगर नहीं निकला तो अटेम्प्ट, ध्यान रखना छह अटेम्प्ट और चार साल, अगर नहीं निकला तो क्या। तो बेसिकली कागज पे जो रूल है वो ये रूल है कि अगर आपका एसएएस नहीं निकलता है तो आपकी नौकरी चली जाएगी, बट ऐसा होता नहीं है। होगा क्या कि आपको ऑडिटर बना दिया जाएगा। मान लो आपने नौ पेपर्स दिए, सात पेपर आपका निकल चुका है पहले चार साल में या छह अटेम्प्ट में, और बाकी के दो पेपर्स नहीं निकले, तो ऑन पेपर आपकी नौकरी चली जाएगी। फिर तुरंत ही आपको दोबारा से ऑडिटर बना दिया जाएगा। वो मतलब ऐसा नहीं है कि आप ऑफिस से बाहर भी जाओगे, आप ऑडिटर बना दिए जाओगे, तो जिसको हम बोलते हैं एक्चुअली डीमोटिव डी मोटिवेट, सॉरी डी प्रमोट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, Demotion, सॉरी Demotion बोलते हैं। तो आपको डिमोट करके ऑडिटर बना दिया जाएगा। अब ऑडिटर बनने के बाद ना एक चीज ध्यान रखना, आपको दोबारा से SAS Exam नहीं देना है सारे पेपर। आपने नौ पेपर दिए थे, सात आपका ऑलरेडी निकल चुका है, तो बचे हुए जो दो पेपर्स है ना, वो दो पेपर्स आपको फिर से देना है। जैसे ही आप वो दो पेपर देते हो, दोबारा से आप डबल एओ बन जाओगे। यानी कि सिर्फ चार, अब मान लो कि किसी को अगर छह साल लगते हैं, मान लो कि छह साल में आपने नौ पेपर निकाले हैं, तो पहले चार साल आपको डबल एओ का प्रमोशन मिलेगा, फिर बचे हुए जो डबल एओ का वेतन मिलेगा या सैलरी, और जो बचे हुए जो दो साल होंगे उसमें आपको ऑडिटर का मिलेगा। बट अगेन जब आप वो दो पेपर निकाल दोगे तो दोबारा से डबल एओ बन जाओगे और आपको फिर डबल एओ के अकॉर्डिंग ही इंक्रीमेंट वगैरह दोबारा से फिक्स कर दिया जाता है। तो बहुत लोगों के दिल में ना, दिमाग में ये होता है कि हमसे अगर ना निकला तो हमारी नौकरी चली जाएगी। देखो पहली बात तो नौकरी नहीं जाएगी, और आपको इतना टाइम मिलता है कि आप इजीली निकाल पाते हो। हार्डली हजार दो हजार में से एक या दो आदमी हैं जिनसे नहीं निकल पाता है, वो भी वही लोग होते हैं जो, जो एक्चुअली में एग्जाम की तैयारी उस तरीके से नहीं करते हैं। अदरवाइज ये बहुत ज्यादा टफ नहीं है, पंद्रह बीस दिन या एक महीने की तैयारी में आप seven to eight papers easily निकाल सकते हो। तो I hope SS से रिलेटेड जो आप लोगों के दिमाग में बहुत बड़ा कंफ्यूजन था वो मैंने दूर कर दिया है। बट स्टिल अगर कुछ छूट गया है तो आप कमेंट में पूछ लेना, मैं एक और वीडियो बना दूंगा उसी पे। Thank you so much, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।